हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं शंसाराम गर्क ने ग्राम के प्रबुत जनों की मौझूद्गी में ढोल ढमाकों के साथ रवाना किया हर परश की भाती इस वश्बे गाउ चोहटा स्तित मंदर से आदिवाल परिवार की ओर से भक्त कैलाश कुमार आदिवाल के सानिद्ध में संग रवाना हुआ सवेरे आठ बजे मंदर परिशन में पैदल यातरी एकतरित हुए जहां राम देवजी भगवान की पूझा अर्चना का संग रवाना हुआ संग रवानगी से पूर्व महिलाओ वयुवतियों ने डोल पर डीजे की धुन पर जम कर नाच किया आदिवाल परिवार की ओर से सभी साधू संतों पर अतितियों का माला पहना कर स्वागत किया गया ये संग धनापुरा गाउ से वेरा रामपुरा होते हुए दुपहर तीन बजे खंदरा राम देवजी मंदर पहुचा जहां आदिवाल परिवार की ओर से राम देव जी बगवान की पूजा आर्चना की गई बोजन के लाबार्ती जैश पुत्र प्रकाश शी भाटी की ओर से राम देव जी को छूरमे का भोग लगाया गया इसके बार प्रसादी का कारिक्रम आयोजित हुआ जिसमें सभी पैदल यादरियों ने लुफ्त उठाया शाम पाज पजे संग का विसरजन किया गया बक्त कहराश आदिवाल ने बताया कि शेत्र में खुशाली के कामना को लेकर हर वर्ष संग खंदरा राम देव जी दर्शनार जाता है ये उनकी साथ भी यात्रा है उनके पूरवच भी यात्रा करते थे प्रवीन आदिवाल, राकेश, दिल्लू, मनोज आदी मौजूद रहे जागरुक टिवी की सुमेरपुर से खास रिपॉर्ट